एमिदाबाद की करीब 16 विधान सबस शेत्रों में चुना प्रचार प्रसार का आज कारिक्रम है पीएम मोदी का जिस पर रहे गिये हमारी नजर आशू और मलिका आपको यह भी बता दें कि गुजरात की जुजामनगर सीट है उत्तरी सीट को लेकर भी दिल्चस मुकावला देखने को मिल रहा है क्योंकि रविंद्र जडिजा की पत्नी रिवाबा जडिजा बारती जन्ता पार्टी की प्रत्याशी हैं जबकि उनकी ननद नैना जडिजा कॉंग्रेस समिद्वार के साथ खड़ी हैं ज़रा देखें कि रिवाबा जडिजा रविंद्र जडिजा की पत्नी ये ननद है नैना बा जडिजा रविंद्र जडिजा की बेहन गुजरात की सियासी लडाई में ननद भोजाई का पारिवरिक तड़का खोब सुर्ख्या बटोर रहा है जामनगर उत्तर की सीट पर भावी बीजेपी की उमीद्वार है और ननद कॉंग्रेस उमीद्वार की समर्थक दोनों के अपने अपने सियासी स्टेंड हैं कहती है की लडाई परिवार की नई विचारधार की है महिंगा ये दिन में दिन बढ़ती जा रही है इन लोगों ने जो भी वादे किये है उसमें असफल रहे हैं तो ये बहुत सारी चीज़े हैं जिसके लिए आमजंत आप जाग गई है पांच साल बाद इनको मोका मिला है अपना वोट परिवर्दन करने के लिए और सब किया उधर नैना वाजड़ेजा कॉंग्रिस के उमीदवार भूपेंद्र सिंग जड़ेजा के साथ खड़ी रही लेकिन दिल्चस्प ये है कि उनके साथ उनके पिता भी दीवार की तरह कॉंग्रिस के समर्थन में डटे रहे अब बेटा रवेंद्र अपनी पत्नी रिवा रिवाबा के समर्थन में हैं तो पिता अनिर्दी सिंग जड़ेजा कॉंग्रिस खेमे में बेटी के साथ खड़े हैं इस बार एक यूथ भी इसमें सामील हो रहा है तो उनको भी एक कही उमीद है कि रिवाबा आएगी तो अच्छा काम करेगी जामनगर के लिए और जामनगर कोई जो भी अंडर डेवलोप एरिया जो भी लोगों की उमीद है उसमें कोई यह नहीं है ननद और भोजाई भले ही एक ही परिवार हैं लेकिन दोनों की सियासी विचार धाराया लग हैं भले ही रविंद्र जड़जा की बहन चुनाब नहीं लड़ रही है लेकिन उन्होंने कांग्रेस उम्मीदवार की जीत तैक करने के लिए जी जान एक किया है देखने वाली बात होगी कि जामनगर उत्तर की जनता किस के साथ खड़ी होती है ननत के साथ या फिर भोजाई के साथ जामनगर से मिलन शर्मा के साथ आज तक भी उरो